हेलो एवरीवन, तो आज के क्लास में solve करने वाले हैं एग्रीकल्चर के Top 50 important questions के बारे में। याद रखना कि इस विडियो को आपको एंड तक जरूर देखना है, क्योंकि इस विडियो में हम जिन क्वेश्चंस को solve करने वाले हैं वो कि सिलेक्टेड क्वेश्चन है और कई बार आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, तो चलो आज के विडियो को स्टार्ट करते हैं। आज कुछ नया सीख लेते हैं। इससे पहले अगर चैनल पर अभी तक नहीं हो और ऐसे ही एग्रीकल्चर रिलेटेड पोस्ट पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और पास के बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे जब भी हमारे कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। ठीक है, तो चलो आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि शैवालों का अध्ययन कहलाता है। तो यार हाँ, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि शैवालों का अध्ययन है तो शैवालों के अध्ययन को बोला जाता है फाइकोलॉजी। इसके साथ साथ याद रखना कि अगर आपसे यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जाता कि कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो यार हाँ कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। यार हाँ कवकों के अध्ययन को क्या बोला जाता है, माइकोलॉजी। इसके साथ साथ ये भी देख लीजिए कि अगर बात की जाए पैथोलॉजी की, तो यार हाँ जो प्लांट पैथोजेंस होते हैं जिनके द्वारा रोग होते हैं, तो यार हाँ प्लांट पैथोजेंस का जिस साइंस की ब्रांच में अध्ययन किया जाता है उसे यार हाँ प्लांट पैथोलॉजी बोला जाता है। अब बात करते हैं ब्रायोलॉजी की, तो यार हाँ ब्रायोलॉजी जैसे कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, इस साइंस में किसकी डील किया जाता है अर्थात किसका अध्ययन किया जाता है, ब्रायोफाइट्स का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि नाइजर एक फसल है। तो सबसे पहले याद रखना कि जो नाइजर होती है इसका कुल कौन सा होता है अर्थात ये किस फैमिली से बिलोंग करती है, तो ये होती है आपका एस्ट्रेसी से। किस फैमिली से बिलोंग करती है यार का, एस्ट्रेसी से। और ये होती क्या है नाइजर, यार का एक ऑयल सीड क्रॉप होती है अर्थात एक तिलहनी फसल होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि मटर की जड़ों की ग्रंथियों पाए जाते हैं। तो आपको पता होगा कि जो मटर है ये होता है लेगुमिनेसी फैमिली से। यार कहाँ कि जो मटर है ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, लेगुमिनेसी से। और अब आपको पता होगा कि जो लेगुमिनेसी होती है उनकी जड़ों में जो गांठ बनती है किसके द्वारा बनती है, राइजोबियम बैक्टीरिया के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्णहरित के निर्माण हेतु पौधे को दो धात्विक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले यार खान कि अगर आपसे पूछा जाता है दो धात्विक तत्व, तो वो होते हैं लोहा और मैग्नीशियम। इसके साथ साथ ये भी आपको याद रखना है कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो क्लोरोफिल है इसका मेन कंपोनेंट कौन सा तत्व होता है, तो मेन कंपोनेंट होता है यार का मैग्नीशियम। ठीक है, सबसे ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो क्लोरोफिल होता है तो इसका मेन कंपोनेंट कौन सा होता है, वो होता है मैग्नीशियम। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करते हैं मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए फसल चुनी जाती है। तो सबसे पहले आप ऑप्शंस देख लीजिए, सरसों, आलू, गेहूं और बरसीम। तो आपको इजीली याद हो गया होगा कि कौन सी होती है यार मृदा की उर्वरता को बढ़ाने के लिए मुख्यतः अप्लाई करते हैं बरसीम को, क्योंकि सबसे पहले अगर बात करते हैं बरसीम की तो बरसीम एक लेगुमिनेसी क्रॉप होती है। अब आपको पता होगा कि लेगुमिनेसी की क्रॉप है तो क्या करेगी, नाइट्रोजन का फिक्सेशन करेगी। ठीक है, तो इसलिए यार ये क्या करती है, मृदा की उर्वरता को बढ़ाने में सहायता करती है। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करते हैं कि साइनोबैक्टीरिया कहलाते हैं। तो सबसे पहले याद रखना कि अगर आपसे पूछा जाता है कि साइनोबैक्टीरिया किसे बोला जाता है, तो वो बोला जाता है यार का नील हरित शैवालों को। किसे बोला जाता है, नील हरित शैवालों को ही साइनोबैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि निम्न में से कौन सा जीवाणु वायुमंडलीय नाइट्रोजन का मृदा में स्थिरीकरण नहीं करता है? तो कौन सा होता है यार खाना, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि आपको कि नाइट्रोजन फिक्सेशन कौन नहीं करता है उसको आपको पहचानना है। तो सबसे पहले आप ऑप्शंस देख लीजिए कि एजिटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलियम, राइजोबियम या फिर नाइट्रोसोमोनास। तो अब आपको याद रखना कि जो बायो फर्टिलाइजर के रूप में भी जिनका अप्लाई कर सकते हैं वो होते हैं यार का ये तीनों, लेकिन जो नाइट्रोसोमोनास है ये इनसे सभी से अलग है अर्थात डिफरेंट है। तो राइट आंसर कौन सा है? नाइट्रोजन अर्थात नाइट्रोसोमोनास है। क्योंकि अब इसका रीजन भी आप जान लीजिए, क्योंकि यार खान नाइट्रोसोमोनास जो बैक्टीरिया होता है ये यार खान नाइट्रिफिकेशन यार खान एक नाइट्रीकरण की जो क्रिया होती है उसमें अपना मुख्य रोल निभाता है, इसलिए यार खान नाइट्रोसोमोनास वायुमंडल का नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता है। ठीक है, नेक्स्ट से हम आते हैं कि बीजों को बोने से पहले लघु तापमान अर्थात यार हाँ यानी लो टेम्परेचर देने की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? तो इसे बोला जाता है यार हाँ बसंतीकरण। किस नाम से जाना जाता है इस क्रिया को? यार हाँ बसंतीकरण के नाम से जाना जाता है। अब ये क्यों की जाती है, इसका मुख्य रीजन क्या होता है? तो इसका होता है यार हाँ कि ताकि बीजों का अच्छा अंकुरण किया जा सके। यार हाँ कि जो बीजों को बोने से पहले उसे लघु तापमान दिया जाता है ताकि उनका जर्मिनेशन परसेंटेज इंक्रीज हो। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपको करना है वीडियो को एक लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लीजिए सब्सक्राइब और पास के बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे जब भी हमारे कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं फूल गोभी का व्हिपटेल रोग उत्पन्न होता है। यार हाँ कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अर्थात यार हाँ एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि अगर आपसे पूछा जाए कि फूल गोभी का व्हिपटेल रोग किसके द्वारा होता है तो ये होता है यार हाँ मोलिब्डेनम तत्व की कमी से। किसकी कमी से होता है यार हाँ व्हिपटेल रोग? मोलिब्डेनम तत्व की कमी से होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं तो आपको पता होगा कि यार हाँ नाइट्रोजन का जो फिक्सेशन की क्रिया है ये की जाती है नील हरित शैवालों के द्वारा, अर्थात यार हाँ जिन्हें साइनोबैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि भारत में मैक्सिको से गेहूं की किस्म आई थी, अर्थात यार खां कि जो मैक्सिको है उससे कौन कौन सी किस्म को डेवलप किया गया था, तो वो थी यार खां कि मैक्सिको से भारत में आई थी किस्म नर्मालोजो सोनेरा चौंसठ, याद रखना सनोरा नहीं बल्कि ये सोनेरा चौंसठ है, एस टू ट्वेंटी सेवन। याद रखना ये तीनों जो किस्में हैं ये मैक्सिको से भारत में लाई गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं कि पौधे में ऊर्जा निर्माण कार्य निम्न में से किस तत्व द्वारा पूर्ण किया जाता है। अर्थात याद रखना कि आपको क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो पौधे में ऊर्जा निर्माण है इसके लिए कौन से तत्व की आवश्यकता होती है, तो इसके लिए आवश्यकता होती है यार खां फास्फोरस की, क्योंकि यार खां कि जो फास्फोरस को ऊर्जा का निर्माण करने के लिए आवश्यक माना जाता है इसलिए फास्फोरस को एक अन्य नाम से जाना जाता है और वो होता है एनर्जी करेंसी, अर्थात यार खां ऊर्जा मुद्रा के नाम से भी फास्फोरस को जाना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर। और नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि गाँव में संदेश संप्रेषण की त्वरित विधि कौन सी है, तो ये होती है यार खां रेडियो विधि, क्योंकि यार खां गाँव में संदेश मुख्यतः रेडियो से प्राप्त किए जाते हैं इसलिए यार खां संप्रेषण के लिए मुख्यतः रेडियो को ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं जो कि हमने अभी solve किया था कि अगर आपसे पूछा जाए यार खां पर्णहरित निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाती है तो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है मैग्नीशियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित कहाँ पर की गई थी, अर्थात यार खां जो राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय था फर्स्ट था राजस्थान में, तो उसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तासी में और कहाँ पर की गई थी यार खां बीकानेर में। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करते हैं आई ए आर आई अर्थात इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो आपको पता होगा कि जो आई ए आर आई अर्थात इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? न्यू दिल्ली में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करें कि सोइल प्रोफाइल में मुख्य संस्तर अर्थात जो होरिजन्स होते हैं वो कितने होते हैं? तो आपको ये तो पता होगा, कॉमन है कि अगर पूछा जाए संस्तर तो कितने होते हैं मृदा में? तीन। कितने होते हैं? तीन संस्तर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझना कि अगर याद रखना कि अमोनिया को नाइट्रेट में परिवर्तित करना और नाइट्राइट को नाइट्रेट में परिवर्तित करना, ये सबसे पहले तो ये दोनों संपूर्ण क्रिया होती है, इसे बोला जाता है नाइट्रिफिकेशन। अर्थात जो नाइट्रीकरण की क्रिया होती है उसमें अमोनिया नाइट्राइट में परिवर्तित होता है और जो नाइट्राइट है वो नाइट्रेट में परिवर्तित होता है। तो इसी संपूर्ण क्रिया को किस नाम से जाना जाता है? नाइट्रिफिकेशन क्रिया के नाम से जाना जाता है। अब क्वेश्चन को आप क्लियर कीजिए कि सबसे पहले याद रखना कि इसको क्लियर करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए याद रखना कि अमोनिया को नाइट्रेट में पहले तो परिवर्तित किया जाता है, लेकिन ये किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है यार का नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तित है, तो ये किया जाता है नाइट्रोसोमोनास के द्वारा। अब बात करते हैं नाइट्राइट को नाइट्रेट में परिवर्तित कौन करता है? तो यार अगर मान लीजिए फर्स्ट ये क्रिया है तो इसके बाद में होगी अर्थात बेक क्रिया। कैसे याद रखोगे इसे? बेक क्रिया, अर्थात यार रखना कि नाइट्रोबैक्टर के द्वारा नाइट्राइट को नाइट्रेट में परिवर्तित किया जाता है। कैसे याद रखोगे? ये याद रखना कि पहले कौन सी क्रिया होती है? अमोनिया को नाइट्रेट में परिवर्तित करने की क्रिया होती है, इसके बाद अर्थात इसके बेक में होती है नाइट्राइट को नाइट्रेट में परिवर्तित करने की क्रिया, और जो कि क्रिया की जाती है नाइट्रोबैक्टर के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं जो कि यार एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि धान का खेरा रोग उत्पन्न होता है। तो धान का जो खेरा रोग होता है ये होता है जिंक अर्थात जस्ता की कमी से। इसके साथ साथ इसका कंट्रोल किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका कंट्रोल किया जाता है जिंक सल्फेट के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ह्यूमस एक कार्बनिक पदार्थ है जो कि क्या होता है, अर्थात यार रखना ये एक आकारहीन होता है, एक कोलोइडी पदार्थ होता है और भूरा काला मिश्रण होता है। अर्थात यार रखना कि तीनों ही होता है। अर्थात ह्यूमस क्या होता है, एक कार्बनिक पदार्थ होता है जो कि आकारहीन होता है, कोलोइडी पदार्थ होता है, इसके साथ साथ उसका रंग कौन सा होता है, भूरा काला मिश्रण होता है। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से म्यूरेट ऑफ पोटास कौन सा है, अर्थात यार रखना एम ओ पी, जिसमें कितना पाया जाता था पोटास, सिक्सटी परसेंट पाया जाता था। तो इसका केमिकल नाम क्या है, तो इसका होता है यार रखना के सी एल अर्थात पोटेशियम क्लोराइड। अर्थात आपका राइट आंसर कौन सा है, डी, अर्थात पोटेशियम क्लोराइड को यार रखना म्यूरेट ऑफ पोटास के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि भारत का सोयाबीन प्रांत किसे बोला जाता है, तो आपको पता होगा सोयाबीन प्रदेश या फिर सोया नाम, यार रखा कि सोया प्रदेश या सोयाबीन प्रांत किसे बोला जाता है, तो ये बोला जाता है मध्य प्रदेश को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं निम्न के विकास हेतु सिक्स से सेवन पॉइंट फाइव अर्थात लगभग उदासीन पीएच मान उपयुक्त होता है। तो यार रखना जो उदासीन पीएच होता है ये उपयुक्त होता है बैक्टीरिया, नील हरित शैवाल और एजिटोबैक्टर, इन तीनों के लिए ससेप्टेबल होता है अर्थात आवश्यक होता है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात हैं, किस प्रदेश में काली मृदाओं का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है? तो ये तो आपको पता होगा, एक कॉमन क्वेश्चन है यार था कि अगर पूछा जाए काली मृदाओं का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल तो ये होता है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन बात हैं कि प्रकाश संश्लेषण अर्थात फोटोसिंथेसिस क्रिया करने के लिए आवश्यक तत्व होते हैं, अर्थात कौन कौन से तत्व आवश्यक होते हैं। अब आप देख लीजिए पहले ऑप्शंस की क्लोरोफिल, पानी और प्रकाश। तो आपको पता होगा कि जो क्लोरोफिल होता है ये प्रकाश की उपस्थिति में क्या करता है, फोटोसिंथेसिस क्रिया करता है और इस संपूर्ण क्रिया को करने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। अर्थात यार ये तीनों ही जो कंपोनेंट होते हैं इनको आवश्यक होती है फोटोसिंथेसिस क्रिया करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फल परिरक्षण हेतु रसायन उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन को करने से पहले आप थोड़ा सा समझ लीजिए कि जब भी याद रखना कि अगर बात की जाए फल परिरक्षण से संबंधित केमिकल, तो इसके लिए मुख्यतः दो केमिकलों का प्रयोग किया जाता है। एक लिया जाता है आपका पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट और एक होता है सोडियम बेंजोइट। अगर बात करते हैं पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट का प्रयोग कब करते हैं, तो जितने भी यार फ्रूट्स होते हैं कलरलेस, यार जिनका रंग नहीं होता है अर्थात रंगहीन फलों के संरक्षण के लिए पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट का प्रयोग किया जाता है। लेकिन अगर बात की जाए यार रंगीन फलों के लिए, जैसे कि टमाटर हुआ, तो इसके संरक्षण के लिए किसका प्रयोग कर देंगे, तो इसके संरक्षण के लिए प्रयोग किया जाता है सोडियम बेंजोइट का। ठीक है, पॉइंट क्लियर हो। अब आप क्वेश्चन को सोल्व कर लीजिए कि फल परिरक्षण हेतु रसायन उपयोग लिया जाता है। तो आप ऑप्शंस देखिए कि ammonium nitrate, sodium bicarbonate, potassium metabisulphate या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात हैं फल परिरक्षण हेतु पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट की मात्रा प्रति एक किलोग्राम अंतिम उत्पाद कितनी रखी जाती है, तो इसकी रखी जाती है केवल और केवल एक ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें तापमान का सबसे अधिक प्रभाव निम्न में से किस पर पड़ता है, तो यार हाँ अगर आपसे पूछा जाता है टेम्परेचर का, तो इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है बीजों के अंकुरण पर, फूल व फलने पर, पौधे की वृद्धि पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यार हाँ जो टेम्परेचर है इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है बीजों के अंकुरण पर, क्योंकि याद रखना जो बीजों के अंकुरण अर्थात जर्मिनेशन के लिए मुख्यतः दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, एक होती है मॉइस्चर, एक होती है टेम्परेचर। अर्थात याद रखना कि अगर आपसे पूछा जाए मॉइस्चर और टेम्परेचर, तो ये सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं बीजों के अंकुरण को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात हैं कि पौधे की स्वस्थ वृद्धि एवं विकास के लिए संतुलित पोषक घोल बनाया जाता है। तो ये जो वर्ड थे, ये जो शब्द थे, ये किसके द्वारा बोले गए थे, तो ये बोले गए थे यार हाँ आर्नल्ड और स्टाउट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें निम्न में से कौन सी फरी यानी कौन सी ऐसी फसल है जिसको खरीफ, रबी और ग्रीष्म यानी तीनों ही ऋतुओं में आसानी से उगाया जाता है, तो वो होती है यार हाँ सूरजमुखी, जो कि यार हाँ एक डे न्यूट्रल प्लांट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करते हैं कि बथुआ एक खरपतवार है जो कि मुख्यतः पाया जाता है। अर्थात यार खान जो बथुआ, तो सबसे पहले यार खान की जो बथुआ का बॉटनिकल नेम होता है ये होता है चिनोपोडियम एल्बम, इसलिए याद रखना इसे बथुआ को चीलवा के नाम से जाना जाता है। क्या होता है इसका बॉटनिकल नेम? चिनोपोडियम एल्बम, इसलिए यार खान बथुआ को चीलवा के नाम से जाना जाता है। और यार खान ये मुख्यतः यार खान एक रबी सीजन का खरपतवार होता है, वीड होता है। ठीक है, नेक्स्ट से हम आते हैं गेहूं क्या होता है, तो गेहूं आपको पता होगा कि गेहूं क्या होता है, एक उभयलिंगी प्लांट होता है। कौन सा होता है गेहूं यार का, एक उभयलिंगी प्लांट होता है। ठीक है, नेक्स्ट से हम आते हैं कि रंगीन किस्म की कपास भारत में सर्वप्रथम में विकसित की गई थी, अर्थात कहाँ पर इसे विकसित किया गया था, तो इसे सबसे पहले विकसित किया गया था मध्य प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करते हैं जो कि यार आपको पता होगा कि एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है ये और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि जो ग्रीन ईयर डिजीज अर्थात हरित बाली रोग है साधारणतः किस फसल में होता है, तो ये होता है सबसे ज़्यादा यार कहाँ बाजरा में। किस में होता है ग्रीन ईयर डिजीज, सबसे ज़्यादा होती है बाजरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेहूं की पहली सिंचाई की जाती है, तो आपको पता होगा कि जो सबसे मेन स्टेज होती है अर्थात सबसे ज़्यादा जो क्रिटिकल स्टेज होती है गेहूं की वो कौन सी होती है, सी आर आई अर्थात क्राउन रूट इनिशिएशन इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये कितने दिन बाद निकलती है यार कहाँ, इक्कीस दिन बाद। अर्थात राइट आंसर कौन सा है, पहली सिंचाई की जाती है किरीट जड़ अर्थात क्राउन रूट्स के निकलते समय। ठीक है, नेक्स्ट से हम आते हैं कि सारी भूमि में खेती की जा सकती है, तो यार खान जो धान क्रॉप है तो यार खान धान फसल को सारी भूमि से आसानी से अप्लाई किया जा सकता है। नेक्स्ट से हम आते हैं कि प्रजनक बीज किसके द्वारा बनाया जाता है, तो जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है प्रजनक बीज अर्थात ये प्राप्त किया जाता है ब्रीडर के द्वारा। यार खान की जो फर्स्ट ही ऑप्शन है प्लांट ब्रीडर, अर्थात ब्रीडर का मतलब क्या होता है, एक प्रजनक, अर्थात यार खान जो प्रजनक बीज है ये प्लांट ब्रीडर के द्वारा ही तैयार किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट से बात है आनुवंशिकी के विचार से सबसे अधिक शुद्ध बीज कौन सा है, तो अगर आपको स्टेज याद है कि सबसे पहले कौन सा सीड आता है, तो यार खान सबसे जो पहले सीड होता है वो होता है न्यूक्लियस सीड, उसके बाद में आता है ब्रीडर सीड, उसके बाद में आता है फाउंडेशन सीड, उसके बाद में आता है सर्टिफाइड सीड। अर्थात सबसे ज़्यादा जो शुद्ध माना जाता है वो कौन सा माना जाता है, न्यूक्लियस सीड। ठीक है, अर्थात राइट आंसर कौन सा है आपका बी, न्यूक्लियस बीज में सर्वाधिक आनुवंशिक शुद्धता पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट से बात है कि बंजर भूमि के लिए उपयुक्त फल की फसल है, अर्थात यार जिसे आसानी से बंजर भूमि में उगाया जाता है वो कौन सा फल है, तो होता है यार खां बेर, जो किस फैमिली से बिलोंग करता है, रेमनेसी। यार खां रामनासी नहीं है बल्कि ये रेमनेसी फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, नेक्स्ट से हम बात करें कि तना मक्खी, तो अर्थात यार खां जो स्टेम फ्लाई है ये एक प्रमुख कीट होता है ज्वार का। किसका होता है स्टेम फ्लाई यार खां तना मक्खी एक प्रमुख कीट ज्वार फसल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोयाबीन, जिसे यार खां गोल्डन बीन या मिरेकल क्रॉप के नाम से जाना जाता है, तो इसमें तेल की मात्रा कितनी होती है, अर्थात यार खां सोयाबीन में जो ऑयल कंटेंट है ये कितना पाया जाता है, तो अगर बात करते हैं यार खां ऑयल कंटेंट की, तो ये होता है इसमें ट्वेंटी परसेंट। और अगर यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता कि जो सोयाबीन होता है इसमें प्रोटीन कंटेंट कितना होता है, तो प्रोटीन होता है इसमें फोर्टी फोर परसेंट। ठीक है, यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है तेल, तो इसमें तेल होता है ट्वेंटी परसेंट। रेशम पैदा करने को कहते हैं, तो आपको पता होगा ये एक कॉमन क्वेश्चन है कि अगर आपसे पूछा जाता है रेशम पैदा करना तो इसे बोला जाता है सेरिकल्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं कि पौधे द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाने की क्रिया को क्या बोला जाता है, तो यार हम भोजन बनाया जाता है तो इस संपूर्ण क्रिया को बोला जाता है प्रकाश संश्लेषण, अर्थात पौधे के द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण अर्थात फोटोसिंथेसिस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट से हम बात करते हैं पूसा ज्वाला किस्म है, तो अगर आपको पूछा जाए ज्वाला किस्म, याद रखना कि केवल अगर आपसे पूछा जाए ज्वाला किस्म तो, तो केवल ज्वाला किस्म होती है मोट की, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए पूसा ज्वाला तो पूसा ज्वाला किस्म होती है मिर्च की।
यार हाँ कि केवल अगर पूछा जाए ज्वाला किसमें तो ज्वाला होती है मोट की, और अगर बात की जाए पूसा ज्वाला तो पूसा ज्वाला होती है मिर्च की। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आते हैं कि सूरजमुखी का पौधा क्या है, अर्थात यार हाँ एक लॉन्ग डे प्लांट है, शॉर्ट डे प्लांट है, या फिर एक डे न्यूट्रल प्लांट है। तो यार हाँ अगर आपसे पूछा जाए सूरजमुखी का पौधा तो सूरजमुखी का पौधा एक डे न्यूट्रल प्लांट होता है, अर्थात यार हाँ इसको कितने यानी प्रकाश की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। ये क्या होता है, एक डे न्यूट्रल प्लांट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि पौधे को प्राप्त फास्फोरस सबसे अधिक प्रभावित होता है, अर्थात यार खां जो यानी फास्फोरस है इसकी अवेलेबिलिटी पीएच के साथ घटती है या फिर बढ़ती है। यार खां सबसे ज़्यादा इसे प्रभावित करता है मृदा पीएच, क्योंकि यार खां जो फास्फोरस है इसकी सबसे ज़्यादा जो अवेलेबिलिटी है, उपलब्धता है, वो होती है लगभग उदासीन यार खां सिक्स पॉइंट सेवन से सेवन के मध्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेड रोट अर्थात लाल गलन एक गंभीर बीमारी होती है। तो आपको पता होगा एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है कि जो रेड रोट बीमारी होती है ये होती है गन्ने की, और किसके द्वारा होती है, ये होती है कोलिटोट्राइकम फाल्केटम के द्वारा। किसके द्वारा होती है रेड रोट डिजीज? Colletotrichum falcatum. और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि लोहे तत्व सबसे अधिक किस फसल में पाया जाता है? तो आपको पता होगा लोहा अर्थात जो आयरन है ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है करौंदा में। किसमें पाया जाता है सबसे ज़्यादा? करौंदा फसल में पाया जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। आई थिंक आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो आपको करना है वीडियो को एक लाइक, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा करना अपने दोस्तों के साथ शेयर, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लीजिए सब्सक्राइब। मिलता है कोई नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.